नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम सी राजेंद्र अरोड़ा है और आज हम इकट्ठा हुए हैं एक लेटेस्ट इशू पर डिस्कशन करने के लिए, जो कि छह अगस्त को एक नोटिफिकेशन निकला इकतीस बटे दो हज़ार अठारह। दोस्तों, ये नोटिफिकेशन निकला in continuation of the decision taken by twenty eighth G S T Council meeting on twenty first July two thousand eighteen. उन्होंने एक डिसीजन लिया, एक प्रेस रिलीज निकाला जिसमें उन्होंने कहा कि जितने भी पुराने डीलर्स थे अर्स्टवाइल रिजीम में, जिनका MIGRATION नहीं हो पाया था proper to the G S T regime, उसके लिए, उन सब के लिए MIGRATION का एक नया विंडो इकतीस अगस्त तक खोला जाएगा। उसके लिए एक नोटिफिकेशन निकाला। ये किस किस लोगों पर एप्लीकेबल है पहले ये डिस्कस करते हैं। ये उन सभी लोगों पे एप्लीकेबल है जिनके पास प्रोविजनल आईडी तो आया था, चाहे वो सर्विस टैक्स में, चाहे वो वीएटी में, चाहे वो एक्साइज में रजिस्टर्ड थे। प्रोविजनल आईडी तो आया था लेकिन वो पार्ट ए और पार्ट बी नहीं भर पाए, या पार्ट ए भरा पार्ट बी नहीं भर पाए, या पार्ट ए और बी दोनों ही नहीं भरे, और उनका रजिस्ट्रेशन इकतीस दिसंबर तक उनके पास, इकतीस दिसंबर दो हज़ार सत्रह तक उनके पास प्रोविजनल आईडी था और वो रेगुलराइज्ड नहीं हुए थे। और उसके बाद जनवरी फरवरी मार्च से डिपार्टमेंट ने वो सारे प्रोविजनल आईडी कैंसिल भी करने शुरू कर दिए थे दोस्तों। तो ये नोटिफिकेशन उन सब पर लगता है। अब करना क्या है ये समझते हैं। सबसे पहले तो इकतीस अगस्त दो हज़ार अठारह तक, मतलब इस महीने की आखिरी तारीख तक आपको एक टेबुलर फॉर्मेट में, एक फॉर्मेट में कुछ इंफॉर्मेशन देनी है अपने जुरिस्डिक्शनल नोडल ऑफिसर को, वो स्टेट या सेंट्रल कहीं का भी हो सकता है। वो इंफॉर्मेशन क्या क्या है, आपका प्रोविजनल आईडी जो उस समय का था, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर चाहे वो वैट का हो, सर्विस टैक्स का हो या एक्साइज का हो, वो किस डेट पे आपको पहला टोकन, मतलब पहला प्रोविजनल आईडी आपको किस डेट पे आया था वो डेट। फिर उसके बाद आपने ये बताना है कि क्या आपने part A of R E G twenty six भरा था या नहीं भरा था तो ठीक, नहीं भरा था तो भी ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, लेकिन बताना है कि आपने पार्ट ए भरा था या नहीं। उसके बाद अपना कॉन्टैक्ट डिटेल देना है, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। और उसके बाद आपने एक और इंफॉर्मेशन है जो कि मोर और लेस आप असेसी नहीं भर सकता, वो जुरिस्डिक्शनल ऑफिसर को ही पता होगा, jurisdiction of officer who is sending the request. अब ये जो टेबल है, ये सारी इंफॉर्मेशन जो है ये आपने अपने जुरिस्डिक्शनल नोडल ऑफिसर को देनी है इकतीस अगस्त दो हज़ार अठारह तक। वो इस इंफॉर्मेशन को जीएसटीएन को, नेटवर्क को भेजेगा। नेटवर्क आपको एक मेल भेजेगा, उस मेल में आपको एक लॉगिन क्रेडेंशियल्स होंगे, उसको लॉगिन करके आप सर्विसेज में जाके आरईजी वन भर सकते हैं। आरईजी वन जो आपका रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है, आपको वो पूरा भरना है। उसको भरने के बाद वो वापस आप प्रॉपर ऑफिसर के पास जाएगा, जैसा कि नॉर्मल प्रोसेस है जो सारे हम आज रजिस्ट्रेशंस कर रहे हैं।
प्रॉपर ऑफिसर उसको आपको अप्रूव करेगा, ए आर एन देगा, नया G S T I N देगा और आपको यूजर I D देगा, टोकन नंबर देगा, टोकन देगा, एक्सेस टोकन देगा आपको। जब ये सारी इंफॉर्मेशन आपके पास आ जाए, along with our old G S T I N, आप ये सारी इंफॉर्मेशन उठाकर मेल करेंगे G S T N को। मेल I D जो है migration at the rate G S T N dot O R G dot in. ये सारी इंफॉर्मेशन मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में पेस्ट भी करने वाला हूं, तो आप please do not worry about it, आपको ये सारी इंफॉर्मेशन वहां से मिल जाएगी। आपको ये सारी इंफॉर्मेशन जैसे कि नया G S T I N, A R N number, provisional I D, उसका आपका एक्सेस टोकन और ओल्ड G S T I N सारा जो भी है वो आप इकट्ठा करके एक मेल में वापस G S T N को भेजेंगे। G S T N इसको अपने ओल्ड नंबर को, ओल्ड प्रोविजनल I D को, ओल्ड G S T I N को नया G S T I N जो इशू है उससे मैप कर देगा। उससे उसके सिस्टम में ये नजर आना शुरू हो जाएगा कि ये जो पुराना P I D था, प्रोविजनल I D था, उसके बदले में अब ये नया G S T I N issue हो गया है। और ये जो नया G S T I N issue होगा इसकी validity shall be deemed to be from first July two thousand seventeen only, जिस दिन से कानून आया था। दोस्तों ये सारी बात आपकी रही। अब ये आपने सारा प्रोसेस करना है MIGRATION के लिए। प्रेस रिलीज में एक और इंफॉर्मेशन थी, जैसे ही एक जुलाई से आपका डीम्ड मान लिया जाएगा रजिस्ट्रेशन, तो एक जुलाई से आज तक की रिटर्न ड्यू हो जाएंगी आपकी। अब उन्होंने प्रेस रिलीज में ये कहा, प्रेस रिलीज जो थी वो सारी रिकमेंडेशंस थी GST काउंसिल की। जितनी भी बातें नोटिफाई होती हैं वो रिकमेंड होती हैं पहले GST काउंसिल से, फिर रिकमेंड होने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट उसको एक्सेप्ट करती है थ्रू थ्रू the notification. अब ये नोटिफिकेशन इकतीस बटे दो हजार अठारह जो है, प्रेस रिलीज में एक और बात लिखी थी कि जब रिटर्न फाइल करनी होगी तो उसके ऊपर फी भी लगेगी। उन्होंने कहा जितनी भी आपकी फी होगी आपको पे तो करनी पड़ेगी, लेकिन पे करने के बाद हम आपकी वो फी वापस जो है आपके क्रेडिट लेजर में एज टैक्स क्रेडिट कर देंगे। मतलब एज टैक्स क्रेडिट करेंगे तो आप उसको टैक्स के तौर पर आउटपुट टैक्स से एडजस्ट भी कर सकते हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये रिकमेंडेशन जो प्रेस रिलीज में थी उसका कहीं जिक्र जो है वो नोटिफिकेशन में नहीं है दोस्तों। इसका मतलब ये हो गया कि आपने जो पुरानी रिटर्न है सारी फाइल करनी है, फी लगेगी, फी पे तो होगी लेकिन वापस क्रेडिट होगी या नहीं होगी कह नहीं सकते। इसके लिए सरकार को दोबारा से नोटिफिकेशन लानी पड़ेगी या इस नोटिफिकेशन को अमेंड करना पड़ेगा, क्योंकि जो रिकमेंड काउंसिल ने किया वो नोटिफाई नहीं हुआ। अगला सवाल कि जो टैक्स में पूरा कलेक्ट किया एक जुलाई से आज तक का, उसका पेमेंट तो करना है लेकिन फी भी पे करनी है लेट फाइलिंग ऑफ रिटर्न की, लेकिन उस पर ब्याज भी देना है दोस्तों। अठारह परसेंट के ब्याज रेट से ब्याज देना है सेक्शन पचास में, और डेली बेसिस पर ब्याज देना है, डेली बेसिस पे कैलकुलेट करके ब्याज देना है। दोस्तों दोस्तों ये पूरा प्रोसेस जो है वो MIGRATION का है। MIGRATION से रिलेटेड अगर आपको कोई भी समस्या अगर आती है, कोई आपका सवाल है, तो इसी वीडियो के नीचे अपने कमेंट्स में वो सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी मदद करने की। आ, ये वीडियो देखने के लिए, हमारा यूट्यूब चैनल देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आप हमारा यूट्यूब चैनल प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you very much friends.